हेलो फ्रेंड्स वेलकम वेक टू माई यूटूब चैनल आज हम आपको बादम से होने वाले लाब के बारे में बताएंगे लेकिन आपसे मेरा निवेदन है अगर अभी तक आपने मेरा यूटूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब करें और साइड में घंती के दस बादम किसी मिठी के बरतन में बिगो दें और उन्हें प्रातेकाल खाएं बादम में प्रोटीन बसा बिटामिन और मिनरल प्रियाप्त महत्रा में होते हैं इसलिए यह स्वास्ते के लिए भी अच्छा माना जाता है बादम आपके दिल को मजूद बनाता है सब्ता में पांस दिल बादम का सेवन करने वाले लोगों में समाने लोगों की अफेक्षा हर्दैघात का खत्रा भी कम रहता है बिटामन में मौझूद बिटामिन ए एंटी ऑक्सिडेंट की तरह काम करता है यह दिल की बीमारी को दूर रख उस बहतर तरीके से काम करने में मदद करता हड़ifen हड़ियात बनाई मझूद बादम में कैल्सियम भरफूर महत्रा में हмотри कैल्सियम हड़ियों के लिए बहुत जरूरी होता इह इसलिए बादम का सेवन करने वालों की हड़ियों की बीमारी यानि ऑस्टो पेयरोसिस होने का खत्रा कम रहता है इसके साथ कैल्सियम दात और खाने से दिमाग तेज होता है, कैंसर का खत्रा कम करें, बादाम में फाइवर की महत्रा अधिक होती है, फाइवर हमारी पाचन क्रिया को दुर्स्त बनाई रखने का काम करता है, पाचन क्रिया ठीक रखने से कोलोन कैंसर का खत्रा कापी कम हो जाता है, प्रेगनेंसी के ल मौझूद प्रोटीन, प्रोटीशियम और मेगनेशियम हार्ट को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होती है। अगर आप मोटा पे से परिशान है और आप अपना बजन कम करना चाहते हैं तो अपनी डाइट में भीगई बादाम को सामिल करें। पर जुर्या नहीं बढ़ती है और काफी आपकी त्वचा काफी सुन्दर लगने लगती है। दोस्तों यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आईए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें। ये इधर अपक पस्तों आपकी वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब शुर्गजा पस्तों आपकी तो बादाएब